Hello guys, welcome back to my channel Pharma Care. Today we are going to start up with a very important topic that is the defects in the tablet coating. आज हम टैबलेट की जो डिफेक्ट्स हैं, COATING के दौरान जो डिफेक्ट्स आते हैं वो हम आज पढ़ने वाले हैं। टैबलेट की COATING हम इसलिए करते हैं क्योंकि टैबलेट के अंदर कुछ TABLETS ऐसे बेटर की कड़वे होती हैं, तो कड़वे होने के कारण उनकी COATING करनी पड़ती है ताकि वो आसानी से एडमिनिस्टर करी जा सकती है, और उसकी स्टेबिलिटी की वजह से भी हम COATING करते हैं, और उसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ को प्रिवेंट करने के लिए तब भी हम COATING करते हैं। आज हम बेसिकली बेसिक मोटिव हमारा ये है कि हम डिफेक्ट्स पढ़ने वाले हैं जो COATING के दौरान हमारे डिफेक्ट्स आते हैं उनको आज हम ब्रीफ में पढ़ने वाले हैं। पहले सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कौन कौन से डिफेक्ट्स टैबलेट के अंदर होते हैं। सबसे पहला जो डिफेक्ट आता है वो होता है ब्लिस्टरिंग। सेकंड जो डिफेक्ट आता है आपका ब्लूमिंग। जो थर्ड आपका डिफेक्ट आता है वो होता है ऑरेंज पील या फिर रफनेस। फोर्थ आता है आपका ब्रिजिंग। फिफ्थ जो हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है स्टिकिंग या पिकिंग। जो सिक्स्थ आता है वो होता है कलर वेरिएशन। जो सेवंथ आता है वो होता है ब्लशिंग। एट्थ is twinning. ये आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके डिफेक्ट टैबलेट के अंदर आते हैं वो आज हम पढ़ने वाले हैं। सारे इंपॉर्टेंट आपके डिफेक्ट होते हैं ये, एक भी अगर छोड़ा इसमें से तो वो आपको कंफ्यूज कर सकता है, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें। जो सबसे पहला हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है हमारा ब्लिस्टरिंग। ब्लिस्टरिंग के अंदर बेसिकली ब्लिस्टर्स फॉर्म हो जाते हैं। इसकी डेफिनेशन ये होती है कि इसमें क्या होता है, लोकल डिटैचमेंट हो जाती है फिल्म की और आपका ब्लिस्टर्स फॉर्म होने लग जाते हैं। इसका रीजन बेसिकली क्या होता है, पहला रीजन तो ये होता है कि या तो एंट्रैपमेंट, गैसेस की एंट्रैपमेंट हो जाएगी, मतलब गैसेस आपके फिल्म के अंदर आने लग जाएंगे, या फिर दूसरा रीजन ये होता है कि स्प्रेइंग के दौरान या फिर COATING जब हम करते हैं उसके दौरान ज्यादा से ज्यादा हीटिंग हो रही है फिल्म की, इसकी वजह से ब्लिस्टर्स फॉर्म हो रहे हैं। अब इसका कॉज क्या होता है, कॉज ये होता है कि अगर तुमने जो टेम्परेचर या ओवर हीटिंग कर रहे हो उसकी वजह से क्या होता है, इलास्टिसिटी पे या फिर उसकी जो टैबलेट है उसकी स्ट्रेंथ या फिर फिल्म जो है उसकी एडहेजन पे इफेक्ट कर, कर जाएगा अगर ओवर हीटिंग करी आ, उसकी फिल्म की। अब रेमेडीज क्या होते हैं, मतलब इसका सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन ये एक है कि इसका जो हम COATING कर रहे हैं या फिर स्प्रेइंग कर रहे हैं तो उसमें क्या करते हैं हम, ड्राइंग जो टेम्परेचर है, ड्राइंग कंडीशन जो है वो माइल्ड रखे तो ये ब्लिस्टरिंग नहीं हो पाएगी। इसकी प्रिवेंशन हम इस तरह कर सकते हैं। जो सेकंड हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है ब्लूमिंग। ब्लूमिंग के अंदर बेसिकली क्या होता है, ये एक सरफेस डिफेक्ट होता है। इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि COATING जो होता है वो डल हो जाता है, या तो इमीडिएटली COATING की COATING करने के बाद डल हो जाएगी COATING, या फिर अगर तुमने बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर पे इसको बहुत देर तक स्टोरेज कर दिया तो उसकी वजह से भी COATING डल हो जाएगी। इसका बेसिकली रीजन क्या होता है, रीजन ये होता है कि अगर तुमने जो COATING फॉर्मुलेशन के अंदर तुमने लो मॉलिक्यूलर वेट अगर इंग्रेडिएंट यूज करा है तो वो क्या करता है, सरफेस के ऊपर।
कलेक्ट हो जाता है, जिसकी वजह से COATING डल हो जाती है। मोस्टली जो ज्यादातर केसेस में क्या होता है, जो इंग्रेडिएंट होता है वो प्लास्टिसाइजर होता है। इसका कॉज क्या आता है? कॉज ये होता है कि तुमने हाई कंसंट्रेशन में प्लास्टिसाइजर या फिर low low molecular weight of plasticizer use करा है तो उसके अंदर उसका ये कॉज होता है। अब हमारा रेमेडीज इसको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? प्रिवेंट करने के लिए हम कर सकते हैं कि या तो प्लास्टिसाइजर की जो कंसंट्रेशन है उसको कम कर दो या फिर मॉलिक्यूलर वेट प्लास्टिसाइजर का बढ़ा दो, तो ये ब्लूमिंग जो डिफेक्ट है वो हमारा आ, सही हो सकता है। अगला जो हमारा नेक्स्ट डिफेक्ट आता है हमारा ऑरेंज पील या रफनेस। इसमें क्या होता है, जो टैबलेट आपको देख रहे हो उसमें रफनेस आपको दिखाई दे रही होगी। तो बेसिकली ऑरेंज पील का, ऑरेंज पील इसलिए दे रखा है, जब हम ऑरेंज का जो जो ऑरेंज होता है उसका छिलका जब हम निकालते हैं तो पील करते हैं तो उसका रफनेस जो सरफेस देखोगे आप, रफनेस होगी उसके सरफेस के ऊपर, तो इसलिए उसको ऑरेंज पील बोला है। या फिर आपका दूसरा डिफेक्ट इसी का नाम है रफनेस। तो बेसिकली इस डिफेक्ट, ये डिफेक्ट जो होता है उसके वो एक सरफेस डिफेक्ट होता है जिसके अंदर फिल्म जो होती है हमारी टैबलेट की उसके अंदर रफनेस आ जाती है, रफ हो जाता है या फिर नॉन ग्लॉसी होगा, वो अपीयरेंस में इतना अच्छा नहीं होगा। आ, इसकी जो अपीयरेंस होती है ऑरेंज पील जो डिफेक्ट होता है इसकी अपीयरेंस बेसिकली ऑरेंज की तरह ही होती है, इसीलिए इसका नाम ऑरेंज पील डिफेक्ट बोला गया है। इसका बेसिकली जो रीजन होता है वो होता है कि जो हमारा COATING सॉल्यूशन हमने जो अब अप्लाई करा गया है ड्राइंग के पहले वो स्प्रेड नहीं हुआ है, उसका जो इनएडिक्वेट स्प्रेडिंग हुआ है उसकी वजह से आपका ऑरेंज पील या फिर रफनेस डिफेक्ट आया है। आ, इसका कॉज बेसिकली क्या होता है, तुमने रैपिड ड्राइंग कर दिया, बहुत जल्दी ड्राइंग कर दिया है, या फिर आपका जो सॉल्यूशन आपने COATING सॉल्यूशन ले रखा है उसकी विस्कोसिटी बहुत ही ज्यादा हाई है, या फिर आपका जो हम प्रिवेंशन हम इसका कर सकते हैं ऑरेंज पील डिफेक्ट ना हो हमारे टैबलेट के अंदर, उसके हम प्रिवेंशन कर सकते हैं कि जो हम ड्राइंग कंडीशन रख रहे हैं वो बहुत माइल्ड रखें, उसका टेम्परेचर थोड़ा कम रखें ताकि जो स्प्रेडिंग है उसको टाइम मिले, अच्छी तरह स्प्रेडिंग होने का टाइम मिले, पूरे टैबलेट के ऊपर रफनेस ना आ जाए। और सेकंड इसका एक और हम एक प्रिवेंशन ले सकते हैं कि हम एडिशनल सॉल्वेंट यूज कर सकते हैं ताकि विस्कोसिटी जो सॉल्यूशन की है वो डिक्रीज हो जाए। नेक्स्ट जो हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है हमारा ब्रिजिंग। ब्रिजिंग के अंदर क्या होता है, जब हम COATING करते हैं, COATING के वक्त क्या होता है हमारा जो हम टैबलेट के ऊपर लोगो या फिर लेटर्स लिखते हैं उसके अंदर COATING का जो सॉल्यूशन है वो टैबलेट के उन लेटर्स या लोगो के अंदर सबमिट हो जाता है, तो लोगो या लेटर बिल्कुल गायब हो जाते हैं। इसको बोलते हैं ब्रिजिंग इफेक्ट। ब्रिजिंग इफेक्ट का जो कॉज होता है वो बेसिकली या तो तुम्हारा जो टैबलेट के ऊपर जो लोगो है या डिजाइन है वो बहुत ही पुअर है, इसकी वजह से भी ब्रिजिंग हो सकती है, या फिर आपका जो COATING का सॉल्यूशन है उसकी एप्लीकेशन तुमने बहुत ही इम्प्रॉपर करी है, उसकी वजह से ही आपकी ब्रिजिंग हो सकती है। या फिर तीसरा रीजन ये हो सकता है या कॉज हो सकता है कि जो एटोमाइजेशन प्रेशर है, तुमने जो स्प्रेइंग करी है कोट, COATING सॉल्यूशन की, उसका प्रेशर बहुत ज्यादा इम्प्रॉपर है, इसकी वजह से भी ब्रिजिंग हो सकती है। आ, एक और रीजन है इसका कि तुमने जो COATING सॉल्यूशन है उसकी उसके अंदर जो सॉलिड का परसेंटेज है वो बहुत ज्यादा हाई है, इसका ये एक और रीजन है। एक और रीजन ये है कि जो COATING की विस्कोसिटी है, COATING सॉल्यूशन जो तुमने लिया है COATING के लिए, उसकी विस्कोसिटी बहुत ज्यादा हाई है, इसलिए इसकी वजह से भी आपका ब्रिजिंग हो सकता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, रेमेडीज क्या है, वो है कि आपका जो प्लास्टिसाइजर हम यूज करेंगे उसका प्लास्टिसाइजर का कंटेंट हम इंक्रीज कर सकते हैं, या फिर हम प्लास्टिसाइजर जो कंसंट्रेशन हम उसका है उसका चेंज कर सकते हैं, परसेंटेज कंसंट्रेशन चेंज कर सकते हैं, इसलिए वजह से हमारा ब्रिजिंग जो डिफेक्ट है वो हम कम कर सकते हैं। और दूसरा एक और हमारा प्रिवेंशन हम कर सकते हैं कि हमारी जो विस्कोसिटी है COATING सॉल्यूशन की उसको कम कर सकते हैं, उसकी वजह से हमारा ब्रिजिंग इफेक्ट कम हो सकता है। नेक्स्ट जो हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है स्टिकिंग या पिकिंग। स्टिकिंग का बेसिकली मीनिंग ये होता है कि जो हमारी TABLETS होती है या तो वो अपने आपस में चिपकने लग जाएंगी, एक दूसरे से चिपकने लग जाएंगी, या फिर वो पेन से, पेन की वॉल जो होती है COATING जो पेन होता है उसकी वॉल से चिपकने लग जाएगी। अगला जो हमारा आता है वो होता है पिकिंग। पिकिंग बेसिकली एक स्टिकिंग का ही पार्ट होता है जिसके अंदर हमारा जो कोटेड मटेरियल्स होता है जो TABLETS के ऊपर लगा रहता है वो या तो पेन के वॉल से चिपक चिपकने लग जाएगा या फिर TABLETS के जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है उससे चिपकने लग जाएगा। ये होता है पिकिंग। इसका बेसिकली कॉज क्या होता है स्टिकिंग या पिकिंग का, आपने या तो हाई हाई रेट पे COATING जो सॉल्यूशन तुमने लगाया है उसका रेट बहुत ज्यादा हाई रेट पे लगाया है। दूसरा इसका होता है कि तुमने जो ड्राइंग करी है वो इनसफिशिएंट ड्राइंग करी है, वो बहुत जल्दी ड्राई कर दिया है तुमने, इसकी वजह से स्टिकिंग या जो सॉल्यूशन है वो अपना अच्छी तरह ड्राई नहीं हुआ, जिसकी वजह से स्टिकिंग और पिकिंग हो रहा है। आ, इसका रेमेडी होता है, मतलब हम प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं स्टिकिंग या पिकिंग को, वो होता है कि हमें ऑप्टिमम या सफिशिएंट जो हमारा ड्राइंग कंडीशन है उसको रखना पड़ेगा, ड्राइंग कंडीशन अच्छी रखनी पड़ेगी ताकि जो आ, जो हमारा COATING मटेरियल है वो अच्छी तरह हमारा ड्राई हो जाए और स्टिकिंग और पिकिंग जो डिफेक्ट है वो ना हो। आ, दूसरा इसका होता है जो इनलेट एयर आ रही है उसका टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, जिसकी वजह से ड्राई जो है सफिशिएंट टाइम तक ड्राई हो जाए और स्टिकिंग और पिकिंग डिफेक्ट ना हो। आ, तीसरा हमारा रेमेडी या प्रिवेंशन मेजर ये होता है कि हमें क्या करना पड़ेगा, जो COATING सॉल्यूशन तुम अप्लाई कर रहे हो उसकी विस्कोसिटी को हमें इंक्रीज करना पड़ेगा, जिसकी वजह से जो COATING सॉल्यूशन है उसकी रेट जो है वो डिक्रीज हो सके, जिसकी वजह से ड्राइंग ड्राइंग जो है वो अच्छी तरह हो जाए और स्टिकिंग और पिकिंग का डिफेक्ट ना दिखाई दे।
नेक्स्ट जो हमारा टैबलेट डिफेक्ट आता है वो होता है कलर वेरिएशन। कलर वेरिएशन में आप देख रहे होगे पहली टैबलेट के अंदर थोड़ा थोड़ा कलर वेरिएशन आ रहा है, बट सेकंड टैबलेट में पूरा कलर चेंज हो रखा है। आ, ये बेसिकली जो कलर वेरिएशन होता है एक सरफेस डिफेक्ट होता है जिसके अंदर जो फिल्म होती है हमारी टैबलेट की उसका कलर में चेंज आ जाता है। इसका बेसिकली जो कॉज होता है वो होता है कि हम इम्प्रॉपर मिक्सिंग कर रहे हैं ड्राइंग के दौरान, या फिर अनइवन स्प्रे पैटर्न कर रहे हैं हम, अनइवन स्प्रे स्प्रेइंग जो पैटर्न है वो आ, हम किसी टैबलेट पे ज्यादा स्प्रे कर रहे हैं, किसी टैबलेट पे आ, कम स्प्रे कर रहे हैं, COATING जो मटेरियल होता है, या फिर जो COATING जो हमारी जो COATING होती है वो इनसफिशिएंट COATING कर रहे हैं हम, या फिर जो सॉल्युबल डाइज होते हैं या प्लास्टिसाइजर्स होते हैं उनका माइग्रेशन अच्छी तरह हो नहीं रहा जब हम मिक्सिंग कर रहे हैं तो। और दूसरे एडिटिव की जब हम ड्राई दूसरे एडिटिव की भी जो माइग्रेशन है वो अच्छी तरह हो नहीं रही, तो ये एक कॉज ये कॉजेज होते हैं इसके। रेमेडीज ये होते हैं कि हम आ, इसका प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं कलर वेरिएशंस का। इसका वेरिए कलर वेरिएशन का हम प्रिवेंशन ऐसे कर सकते हैं कि हम जो मिक्सिंग करते हैं, जब हम एडिटिव्स की मिक्सिंग करते हैं या प्लास्टिसाइजर्स की मिक्स, मिक्सिंग करते हैं तो उनकी मिक्सिंग ज्योमेट्रिक होनी चाहिए, मतलब इक्वली मिक्सिंग होनी चाहिए। अनइक्वल मिक्सिंग के अंदर कलर वेरिएशन आ सकता है। दूसरा इसका रेमेडी या प्रिवेंशन मेजर्स ये होता है कि हम माइल्ड जो ड्राइंग कंडीशन है उसको माइल्ड रखें, ज्यादा टेम्परेचर ना दें। नेक्स्ट जो हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है हमारा ब्लशिंग। ब्लशिंग के अंदर क्या होता है, बेसिकली जो फिल्म होती है हमारी टैबलेट की जो फिल्म होती है उसके अंदर व्हाइटिश स्पेक्स आने लग जाते हैं या फिर हेजीनेस आ जाएगा। हेजीनेस का बेसिकली मीनिंग होता है कि क्लाउडीनेस आएगी या फॉगीनेस आने लग जाएगी, या फिर वो टैबलेट व्हाइटिश स्पेक्स आने लग जाएंगे, व्हाइटिश पैच बनने लग जाएंगे उस पर। और ये ब्लशिंग जो इफेक्ट होता है वो ब्लूमिंग और कलर वेरिएशन से बिल्कुल डिफरेंट है। कलर वेरिएशन में क्या होता है, जो टैबलेट होती है उसका जो कलर होता है वो कोई भी कलर में चेंज हो सकता है, और जो ब्लूमिंग होता है उसके अंदर जो कलर होता है वो डल हो जाता है। जैसे कि कोई टैबलेट अगर रेड कलर की है तो वो लाइट रेड की कलर की हो जाएगी, मतलब डल कलर हो जाएगा उसका। ब्लशिंग का जो रीजन होता है वो बेसिकली होता है जो हमारा पॉलीमर्स होता है उसकी प्रेसिपिटेशन होने लग जाती है। अब ये प्रेसिपिटेशन और ज्यादा हो जाएगी अगर तुमने COATING जो टेम्परेचर है उसका जो COATING टेम्परेचर वो बहुत ज्यादा कर दिया, उसकी वजह से ब्लशिंग इफेक्ट और ज्यादा दिखने लग जाएगा। इसका कॉज बेसिकली क्या है, अगर तुमने टेम्परेचर COATING टेम्परेचर बहुत ज्यादा कर दिया तो उसकी वजह से हो सकता है ब्लशिंग। और अगर तुमने सॉल्यूशन जो है फॉर्मुलेशन के अंदर जो COATING सॉल्यूशन है उसके अंदर अगर तुमने सॉर्बिटॉल यूज कर दिया तो उसकी वजह से क्या कर देगा, जो थर्मल जिलेशन टेम्परेचर होता है जो जिसकी रेंज होती है आपकी 50 degree Celsius to 72 degree Celsius, उसका टेम्परेचर आपका बहुत कम कर देगा। जिलेशन, थर्मल जिलेशन का मतलब ये होता है कि जो सॉल्यूशन है वो सॉल्यूशन से जेल फॉर्मेशन होने लग जाएगा पॉलीमर का, जिसकी वजह से ये भी एक कॉज है जो कि हमारा ब्लशिंग इफेक्ट कॉज कर सकता है। इसका रेमेडीज जो होती है, हम प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं ब्लशिंग को, ये होता है कि हम जो ड्राइंग टेम्परेचर है उसका टेम्परेचर को डिक्रीज कर सकते हैं, ये एक रेमेडीज है, प्रिवेंशन कर सकते हैं इसका। दूसरा ये है कि अगर हम सॉल्यूशन जो बना रहे हैं, हम COATING टेम्परेचर का COATING जो सॉल्यूशन है उसको जो सॉल्यूशन है उसमें सॉर्बिटॉल पॉलीमर्स के साथ यूज ना करें तो उसमें ब्लशिंग इफेक्ट ना प्रिवेंट कर सकते हैं हम। लास्ट जो हमारा डिफेक्ट आता है वो होता है ट्विनिंग। ट्विनिंग का मतलब बेसिकली इसलिए इसका नाम रखा है क्योंकि इसमें क्या होता है, जो दो TABLETS हैं वो आपस में चिपक जाती हैं, इसलिए इसका नाम ट्विनिंग रखा हुआ है। ट्विनिंग बेसिकली इसमें ये होता है कि जो दो TABLETS हैं वो आपस में चिपक जाती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं ट्विनिंग। इसमें बेसिकली जो रीजन होता है इसका ये क्यों होता है, क्योंकि जो TABLETS की जो शेप है वो बेसिकली अगर कैप्सूल शेप की होगा तो ट्विनिंग इफेक्ट देखा जाएगा। कॉज ये होता है कि जो COATING सस्पेंशन है आपका, वो जब हम COATING करते हैं टैबलेट के ऊपर तो वो इवेपोरेट नहीं हुआ तो उसका आ, ये बेसिकली ट्विनिंग हो सकता है इसमें। आ, एक रेमेडीज होता है आ, इसमें बेसिकली हम प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं ट्विनिंग को, TWINNING DEFECT ना हो हमारा टैबलेट COATING के दौरान, तो उसमें क्या कर सकते हैं हम स्प्रेइंग जो का रेट जो है वो कम कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा ट्विनिंग इफेक्ट ना हो। दूसरा इसका होता है कि पेन की जो स्पीड है उसको हम इंक्रीज कर सकते हैं, जिसकी वजह से ट्विनिंग इफेक्ट ना हो।